कहावत नॉर्मली बोली जाती है, ऊंची दुकान फीके पकवान, जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है और जैसा होता है वैसा दिखता नहीं है। हेमा कमेटी इसने रिपोर्ट प्रस्तुत की और बताया कि क्या-क्या हरकतें चल रही हैं इंडस्ट्री के अंदर में। भाई आज मैंने सर्च किया इसके बारे में और मेरा दिमाग खराब हो गया। कास्टिंग काउच का मतलब समझ रहे हो क्या मतलब है कास्टिंग काउच? तो अभी यहाँ पर टोटल मिलाकर सात केस सामने निकल कर आए। अगर इसको आप लोग ध्यान से देखोगे, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई गई यहाँ पर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल की अध्यक्षता में। एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोग यहां से इससे लेकर जा सकते हो इस टॉपिक से, इनको याद रखना, हमारे देश के अंदर में अगर कोई भी, कोई भी किसी पर्टिकुलर, ऐसा नहीं कि फिल्म इंडस्ट्री के लिए ही यहाँ पर ये, अगर कहीं पर भी कोई सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन होता है उसको डील करने के लिए पहले इंडियन पीनल कोड था अठारह सौ साठ का, आज की डेट में भारतीय न्याय संहिता है, ये आप लोग याद रखना यहाँ पर। कहावत नॉर्मली बोली जाती है, ऊंची दुकान फीके पकवान, जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है और जैसा होता है वैसा दिखता नहीं है। इतनी घिनौनी है ये फिल्म इंडस्ट्री, इसके काले चिट्ठे अगर आप लोगों के सामने कोई रख दे तो घिन आने लगेगी आप लोगों को इन एक्टर्स से जो भी इस तरीके की हरकतें करते हुए यहाँ पर नजर आते हैं। अभी एक कमेटी है, इसके बारे में भी आप लोगों से बात करूंगा, बहुत ज्यादा न्यूज में है हेमा कमेटी। इसने रिपोर्ट प्रस्तुत की और बताया कि क्या-क्या हरकतें चल रही हैं इंडस्ट्री के अंदर में। कई सारे लोगों को यहाँ पर बुक किया गया है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। टोटल सात लोगों को अभी बुक कर लिया गया है यहाँ पर सेक्सुअल अब्यूज के केस इनके खिलाफ में। इवन फिल्म डायरेक्टर जिनके खिलाफ यहाँ पर कंप्लेन की गई ट्रांसजेंडर वुमेन को लेकर भी यहाँ पर कि उल्टी सीधी हरकतें बोलता हुआ भी इंसान पाया जाता था। यानी कि जितनी ज्यादा ये एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री आप लोगों को लगती है, ये फिल्म इंडस्ट्री लगती है, चाहे नॉर्थ की हो चाहे साउथ की, इसके अंदर में एक से एक भेड़िया आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि अंदर से वैसी दरिंदे आप लोगों को नजर आएंगे। दूर से देखने में लगेगा कि हाँ सब कुछ बढ़िया है, लेकिन अंदर जाओगे तो आप लोग कहानी समझ में आएगी। एक बड़ा ही डिफरेंट सा शब्द है जो मुझे पर्सनली मैंने पहली बार पढ़ा तो मैं, मैंने पहली बार इसको इग्नोर कर दिया। वैसे ही ये एक आर्टिकल में लिखा था, मैंने कहा होगा कुछ, क्या सर्च करूं इसके बारे में। भाई आज मैंने सर्च किया इसके बारे में और मेरा दिमाग खराब हो गया। कास्टिंग काउच का मतलब समझ रहे हो क्या मतलब है कास्टिंग काउच? ये शब्द देकर आप लोगों से कोई पूछ ले कल को, किस किस को पता है कास्टिंग काउच का मतलब? मतलब समझ देखो इसका मतलब क्या है, आप लोग हैरान हो जाओगे सुनकर इसका मतलब। कास्टिंग काउच का मतलब है कि अगर किसी को भी आज की डेट में नॉर्मली वुमेन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि वुमेन के साथ में ये सब कुछ देखने को मिलता है, अगर उसको जॉब चाहिए तो उसको सेक्सुअल फेवर देना पड़ेगा अपनी जॉब अपॉर्चुनिटी लेने के लिए, अपने एक्टिंग रोल लेने के लिए। यानी कि अगर तुमको आज की डेट में एक फिल्म इंडस्ट्री में काम करना है, या तो तुम डायरेक्टर के साथ में सो जाके एक्टर के साथ में सो, तब जाकर तुमको यहां पर ये पर्टिकुलर इंडस्ट्री के अंदर में कोई रोल मिलेगा। सोच के देखो, ये इतना ज्यादा रेगुलर है कि इसके लिए बकायदा एक शब्द क्रिएट कर दिया। शब्द पता है किस चीज के लिए बनता है? जो बहुत ज्यादा कोई चीज फ्रीक्वेंटली रिपीट होती रहती हो उसके लिए शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। तो कास्टिंग काउच बकायदा फिल्म इंडस्ट्री में एक फेमस शब्द है जो मैंने पहली बार सुना, ठीक है। मैंने इससे पहले इसके बारे में कई बार एक आधे आर्टिकल में देखा था, पर मुझे लगा चलो ठीक है <laughs> नॉर्मली होता है ना इंसान इग्नोर करता है। मैंने कहा यार देखो तो सही इतना रिपीट हो रहा है कई दिनों से, मैंने कहा क्या है ये आखिर। तो भाई साहब ये इतनी अनएथिकल और एक्सप्लोइटेटिव प्रैक्टिस है। सोच के देखो कि आज की डेट में एक मूवी के अंदर में अगर रियलिटी में आप लोगों को बताऊँ, एक हीरो अगर उस मूवी के अंदर में 50 करोड़ रुपए ले रहा है तो उस मूवी के अंदर में एक जो हीरोइन है उसकी आप लोगों को सैलरी पता है कितनी मिलेगी? मैक्सिमम से मैक्सिमम 50 लाख या फिर 1 करोड़, यानी कि 50 करोड़ और कहां 1 करोड़, जबकि रोल कोई स्टार का देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो इतना ज्यादा डिफरेंस है हमारे देश के अंदर में। ये ऐसी सोसाइटी है जिसको आप लोग पैट्रियार्कल सोसाइटी बोलते हो, इसमें फीमेल के, फीमेल की लीडिंग अगर कोई कास्ट में आप लोगों को कोई यहाँ पर रोल देखने को मिले, अभी रिसेंटली देख लो कुछ मूवीज आई हैं जिसमें प्रियंका चोपड़ा, कंगना रणावत, ये ऐसी कुछ हीरोइन आई है निकल के, दीपिका पादुकोण, इक्का दुक्का मूवीज में जिन्होंने इन्होंने लीडिंग रोल किया है, यानी कि खुद यही एक्टर है उस पर्टिकुलर मूवी की। गंगाजल 2 देखिए आप लोगों ने, प्रियंका चोपड़ा, ये मणिकर्णिका, और ये जैसे अभी कई सारी मूवीज आ रही है जिसमें कई में अभी आप लोगों ने देखा होगा जो रोल प्ले किए गए यहाँ पर बेसिकली कई सारी एक्टर्स के द्वारा इस तरीके के अगर आप लोग देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या है, ये ये लीडिंग रोल इक्का दुक्का मूवीज में आप लोग को देखने को मिलेंगे। कंगना रणावत ने इस चीज को बड़ा सपोर्ट किया, ये चीज मुझे अच्छी लगी पर्स-, पर्सनली उस पर्टिकुलर लड़की की, कि उन्होंने कहीं ना कहीं बहुत अच्छे लेवल पर अपने आप को एज ए प्रेजेंट किया इंडिपेंडेंट हीरोइन। ठीक है, कई सारी मूवीज आप लोगों ने देखी होगी। हमारे समाज के अंदर में एक लड़की को एक इंडिपेंडेंट हीरोइन के तौर पर एक मूवी में देखने का नेचर नहीं है लोगों का, एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि हाँ कैसे ऐसे कर सकती है। तो इसके चलते अब ट्रेंड थोड़ा सा चेंज होना स्टार्ट हुआ। पर सोच के देखो कि उसी इंडस्ट्री के अंदर में एक शब्द फेमस है, तो कितनी एक्सप्लोइटेटिव प्रैक्टिस है यहाँ पर, ये अपनी पोजीशन का कितना गलत इस्तेमाल है, चाहे डायरेक्टर हो चाहे प्रोड्यूसर हो या चाहे कोई कास्टिंग एजेंट हो, ये यहाँ पर सारे ऐसी हरकतें करते हुए नजर आते हैं। अच्छा, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर में समझ आता है फर्क? पहले इसको अगर कई सारे बच्चे इसको नहीं समझ पाते स्टार्टिंग में, मैं आप लोगों को बताता हूँ। डायरेक्टर होता है जो मूवी को डायरेक्ट करने वाला है, प्रोड्यूस होता है जो मूवी को प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करता है। मतलब प्रोड्यूसर होता है पैसे लगाने वाला कि भाई तुम्हारे पास में पैसे हैं, तुम पैसे लगा दो। डायरेक्टर होता है फिर उसके अंदर में जो भी काम धाम किया जाएगा मूवी के अंदर में, क्या क्या उनको किस तरीके से अपनी एक्टिंग करनी है, उसको डायरेक्ट करने वाला होता है डायरेक्टर यहाँ पर। तो ये दो बहुत ही प्रोमिनेंट पर्सन होते हैं और 99% कास्टिंग काउच में इनका इस्तेमाल होता हुआ आप लोगों को देखने को मिलेगा। या तो वो पर्टिकुलर फीमेल एक्टर्स जो है वो यहाँ पर इसके साथ में अपनी एक रात बिताएगी या इसके साथ में, तब जाकर उनको मूवीज देखने को मिलेगी। और ये इतना रेगुलर है कि आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते कि 99% केसेस में देखने को मिलेगा। इसी के रीजन की वजह से आप लोगों को बता दूं, आज की डेट में जो एक रियल टैलेंट है ग्राउंड से वो निकलकर सामने नहीं आता है। आप लोगों को बहुत कम देखने को मिलेगा जो रियल टैलेंट निकल कर आता है, जो आज की डेट में इनके ही बच्चे आगे निकल कर आते हैं, क्योंकि उनके पास में ये कास्टिंग काउच वाली कोई ऐसी फाउंडेशन नहीं है, क्योंकि उनके खुद के माँ बाप जो भाई साहब उस इंडस्ट्री में बैठे हुए हैं, उन्होंने पहले कुछ किया होगा तो वो अलग बात है, पर लेकिन उनके बच्चों को ये घटिया प्रवृत्ति फॉलो करने की कोई जरूरत यहाँ पर नहीं है। तो इसकी वजह से देखने को मिलेगा। तो इतनी एब्यूज किया जा रहा है पावर का यहाँ पर, और ये बहुत ही एक्सप्लोइटेटिव है जो कोई नया टैलेंट निकल कर आ रहा है। और इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, ये चाहे फिल्म हो, चाहे टेलीविजन हो, चाहे जो ब्रॉडकास्टर एंटरटेनमेंट है, उसमें भी देखने को मिलेगा। आप लोगों को याद है हैशटैग मी टू कैंपेन चला था, उस हैशटैग मी टू कैंपेन के अंदर में कई सारे मीडिया इंडस्ट्री के अंदर भी कई सारे लोग ऐसे सामने निकल कर आए थे जिनके द्वारा ये घटिया हरकतें की गई और उनके ऊपर भी कई सारे आरोप यहाँ पर लगाए गए थे। तो ये इतनी घटिया लेवल पर आप लोग को ग्राउंड लेवल पर ये इतना घटिया काम होता है आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसी को ध्यान में रखते हुए ये केस इतने ज्यादा बढ़ गए रिसेंट टाइम पर कि भाई एक कमेटी बनानी पड़ गई यहाँ पर केरला के अंदर में, और उस कमेटी का नाम था हेमा कमेटी रिपोर्ट। याद रखना, उस कमेटी के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है। जो हेमा नाम रखा गया है उनका पूरा नाम है के हेमा, जस्टिस के हेमा। तो यानी कि वो एक जज है जिनकी अध्यक्षता में ये पूरी कमेटी बनाई गई। उसमें एक वितरण एक्टर है जिनका नाम है शारदा, ठीक है, और उसके साथ में एक आईएएस ऑफिसर भी है जिनका नाम है केबी, जिनका नाम है केबीबी कुमारी, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये इस तरीके के तीन पर्टिकुलर लोगों को मिलाकर ये पूरी कमेटी बनाई गई। काम क्या दिया गया कि जो भी आज के डेट में फिल्म इंडस्ट्री है उसमें जो भी उल्टी सीधी हरकतें करता हुआ कोई इंसान पाया जाता है तो उसके बारे में आप लोगों को इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है, और वो कैसे करनी है, उन लोगों के साथ में जाकर आप लोगों को डिस्कशन करना है जो लोग पास्ट में इस तरीके की चीजों का शिकार हो चुके हैं, उनके साथ में जाकर डिबेट डिस्कशन करो और कोशिश करो कि कुछ ऐसे सामने नाम निकल कर आए। तो अभी यहाँ पर टोटल मिलाकर सात केस सामने निकल कर आए, और एक भाई साहब तो एक्टर भी हैं और लेजिस्लेटर भी हैं। सोच के देखो, ये इंसान एक्टर भी है और ये इंसान जो है ये खुद कानून बनाने वाला भी है जिसका नाम है एम मुकेश। तो इसके ऊपर में सेक्सुअल हरासमेंट के केस लगाए गए एक वुमेन एक्टर के द्वारा। छह केस जो निकल कर आ रहे हैं ये एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट तिरुवनंतपुरम आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक केस यहां से है। तो यहाँ पर जो मुकेश है, सोच के देखो, रेप सेक्शन 376, असोल्ट के बारे में बात की जा रही है, फोर्स किया जा रहा है जबरदस्ती यहाँ पर सेक्शन 354, इसी के साथ में इंसल्ट किया जा रहा है, गालियां दी जा रही हैं, और नहीं सामने वाला अगर मान नहीं रहा है, तुम्हारी बात सुन नहीं रहा है, तो उसको उल्टी सीधी गालियां बकना स्टार्ट कर दो, सेक्शन 509, ये सारे यहाँ पर इसके ऊपर में चार्ज लगाए गए डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट के अंदर में, अलग अलग जगह एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। पर लेकिन अब तक इन, इसको अरेस्ट नहीं किया गया, क्योंकि अभी फिलहाल जो है वही आता है कि एंटिसिपेटरी बेल ले लो भाई साहब, एंटिसिपेशन में बेल ले ली अपना, थोड़े से टाइम के लिए अपना वो बन जाता है।
पर लेकिन कब तक? इसमें आप लोगों को कई सारे एक्टर भी देखने को मिलेंगे, इसमें आप लोगों को फॉर्मर जो यहाँ पर इनके कई सारे अलग-अलग इंडस्ट्री के चेयरमैन भी देखने को मिलेंगे, जिनके ऊपर में बाकायदा कॉन्स्पिरेसी और रेप के चार्जेस आप लोगों को यहाँ पर नजर लगाते हुए नजर आते हैं। अब मुद्दा क्या है यहाँ पर, जब ये पर्टिकुलर कमेटी बनाई गई तो ये बोला गया कि यार ये कमेटी क्या रियलिटी में इनके ऊपर में इंपैक्ट डाल पाएगी? जो इंसान इतना बड़ा एक्टर भी है, जो खुद यहाँ पर एक विधायक भी है, तो क्या उसको कोई यहाँ पर कंट्रोल कर पाएगा? क्योंकि वो तो खुद पावर लिए बैठा है भाई। तो उसी को लेकर यहाँ पर मुद्दा देखने को मिला, जिसके चलते सिचुएशन यहाँ पर सामने निकल कर आई। तो अभी इसी के लिए आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगर इसको आप लोग ध्यान से देखोगे, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई गई यहाँ पर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल की अध्यक्षता में, जो कि इसको यहाँ पर हेड करेगी। ये जो एसआईटी है ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगी उन सबके जो कि इसमें संलिप्त पाए जाते हैं। और इसी के साथ में यहाँ पर देखो जुडिशरी का भी काफी बड़ा रोल है। कुछ दिनों पहले आप लोगों को याद होगा मैंने डिस्कस किया था कि खुद केरला हाई कोर्ट ने बोला है कि ये जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है भाई इसके ऊपर में ध्यान रखना, ठीक है। तो जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है ये मल्टीपल इंडिविजुअल की स्क्रूटनी की जा रही है, उनका डिस्कशन किया जा रहा है कि कहां कहां पर इस तरीके के केसेस देखने को मिल रहे हैं। अब मैं कई सारी बातें आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा कि हमारे देश के अंदर में कौन कौन से कानून है, पर उससे पहले एक छोटी सी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ में और डिस्कस करना चाहूंगा, जिसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग अक्सर जो है इसको इग्नोर कर देते हैं। आज की डेट में ऐसा नहीं कि केरला में ही देखने को मिल रहा है या फिर ये तमिलनाडु में ही देखने को मिल रहा है। बॉलीवुड इंडस्ट्री भाई साहब हब है इन चीजों के लिए। इससे घटिया लेवल की हरकतें कोई करता हुआ नजर नहीं आएगा। ये बाहर के लोगों को आने नहीं देते हैं, नेपोटिज्म का शिकार बना देते हैं भाई साहब सबको कि भाई अपने अपने लोगों को लेना, भाई टैलेंट चाहे कैसा भी क्यों ना हो। एक मूवी आई है अभी किल, किस किसने मूवी देखी है वो? उस किल मूवी में नए नए एक्टर आप लोगों को सारे देखने को मिलेंगे। टैलेंट देखा कितना शानदार परफॉर्मेंस दी गई है उन लोगों के द्वारा, इसको कहते हैं एक्टिंग रियली। हालांकि मूवी थोड़ी सी बहुत ही डार्क मूवी है, उसमें मतलब जो मार काट दिखाई गई है वो एक नेक्स्ट लेवल की है, तो दिल के थोड़े कमजोर आदमी जो है उसको मत देखना। पर लेकिन रियलिटी में अगर रियल एक्टिंग आप लोगों को देखनी हो तो वो आप लोगों के सामने निकल कर आती है, उनमें कोई नेपो किड नहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये सिचुएशन है जिसको आप लोग रियलिटी में समझ सकते हैं। तो यहाँ पर भी क्या बात की जा रही है, इशू क्या क्या हाईलाइट किए गए हैं इस रिपोर्ट के द्वारा। सबसे पहले तो Sexual Abuse देखने को मिल रहा है सबसे ज्यादा, जिसमें फिजिकल भी और इसी के साथ में थ्रेट भी दी जाती है, कई बार कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है उनको अपनी जो एक तरीके से एक्ट के लिए, ये देखने को मिलेगा। दूसरा मैंने अभी बताया यहाँ पर कास्टिंग काउच जो है ये एक ट्रेडिशन बन गई है कि ये तो करना ही करना पड़ेगा, जिसमें और सोच के देखो कोई एक लड़की है वो चाहती है कि यार मुझे एक्टर्स बनना है, ठीक है, मुझे फेमस एक्टर बनना है, और वो बचपन से उसको ये सपने दिखाए गए हैं और आगे चल के उसको पता चलना पड़ रहा है कि भाई टैलेंट नाम की तो कोई चीज ही नहीं है, यहाँ तो ऐसी ऐसी हरकतें करनी पड़ती है। सोच के देखो इमोशनली कैसा ट्रोमा उस पर्टिकुलर लड़की को झेलना पड़ेगा। चलिए तो फिल्म इंडस्ट्री की बात हो गई, मैं आप लोगों को बताता हूँ 99% लड़कियां हमारे समाज के अंदर में आज की डेट में चाहे कहीं पर भी क्यों ना रहती हो, ये बाकायदा रिपोर्ट की बातें बता रहा हूं मैं आप लोगों के सामने निकल कर नहीं आती, वो अलग बात है। यहाँ पर कोई भी लड़की जिंदगी में किसी न किसी तरीके से कहीं ना कहीं किसी आसपास वाले इंसान से, किसी सगे संबंधी से, किसी रिश्तेदार से, किसी दोस्त से सेक्सुअली किसी न किसी तरीके का उसके साथ में कोई ना कोई ट्रॉमा ऐसा देखने को मिलता है जो कि उसको इमोशनली इम्बैलेंस करता हुआ नजर आता है पूरी जिंदगी। जब भी वो उसके बारे में सोचती है, कोई ना कोई ऐसी हरकतें उसके साथ में जरूर करता है जिंदगी में, चाहे वो कोई घर वाला हो चाहे वो बाहर वाला हो। हर एक लड़की के साथ में आप लोगों को कोई ना कोई ऐसा ट्रॉमा जुड़ा हुआ मिलेगा। ये डिस्कस नहीं किया जाता वो अलग बात है, रियलिटी में बता रहा हूँ। कई बार ऐसी घटिया हरकतें कोई घर का इंसान करता हुआ नजर आता है और कई बार यार दोस्त रहता है, घर वालों का कोई रिश्तेदार रहता है, कोई चाचा मुमा पापा पता नहीं कौन कौन है, उनमें से कोई आप लोगों को देखने को मिलेगा। और कई बार यहाँ पर ये टीचर, डॉक्टर, भाई साहब कोई पुलिस वाला, ये ऐसी हरकतें करते हुए यहाँ पर नजर आते हैं। और जो इमोशनल ट्रॉमा यहाँ पर जुड़ा होता है ना, वो नेक्स्ट लेवल का होता है। ये आप लोगों को 99% केसेस में मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। ये रियलिटी है, आप लोगों के साथ में पब्लिकली कोई डिस्कस नहीं करता, पर जिस दिन से टीचिंग स्टार्ट किया ना भाई साहब, इतने सारे मैसेज, इतने सारे मेल आते हैं इससे रिलेटेड, क्योंकि प्राइवेट में ये सारी चीजें कोई पब्लिकली आप लोगों को बताएगा नहीं, पर जब लड़कियां इस तरीके के मैसेज लिखते हैं ना, एक लड़की से बात करते हो आंखों में आंसू आ गया, मतलब ऐसा केस था मैं सोच के मतलब डिस्कस भी नहीं कर सकता आप लोगों के साथ में। तो वो कह रही है कि सर अंदर से कॉन्फिडेंस इतना लो हो चुका है आज की डेट में कि अपने आप को संभालना भी मुश्किल हो जाता है और मैं किसी के साथ में डिस्कस भी नहीं कर सकती हूँ। समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर? तो ऐसी ऐसी कंडीशन आप लोगों को आज के डेट में देखने को मिलती है। तो इसीलिए जरूरी है यहाँ पर, ये सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है कि इमोशनली इंबैलेंस हो जाना, वो इंसान अपने आप को संभाल भी नहीं पाता यार, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, जिस सेट पर बैठकर ये फिल्म बना रहे हैं उस सेट पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कोई सेफ्टी का कोई वो ही नहीं है। इवन एक लड़की को एक गाना अगर कंप्लीट करना है उसमें उसको कम से कम 3 से 4 जोड़ी कपड़े चेंज करने पड़ते हैं। कई जगह वहां पर कपड़े चेंज करने की प्रॉपर फैसिलिटी तक नहीं होती है भाई साहब। ये सिचुएशन आप लोग यहाँ पर देखो, जब कपड़े चेंज करने की फैसिलिटी नहीं तो आप लोगों को लगता है वॉशरूम वगैरह वहां पर होगा, तो ये कंडीशन कैसे निकल कर आती है यहाँ पर, तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये कंडीशन है यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात है कोई कुछ बोलता क्यों नहीं, क्योंकि उनको फियर रहता है कि इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेज उनको झेलना पड़ सकता है। रीजन क्या है, पता चला उनको किसी ने रोल नहीं दिया, वो तो घर वालों से लड़कर आई यहाँ पर, जैसे तैसे कोई रोल मिल जाएगा, जिंदगी थोड़ी सी सुधर जाएगी। ये चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। और ये इतनी घटिया चीजें यहाँ पर, ये सारे के सारे जो लोग हैं, अगर इनकी खुद की बेटी को यहाँ पर भाई साहब अगर रोल देने के लिए बोला जाए तो भाई उसके लिए सारी सेफ्टी सारी सिक्योरिटी इनके लिए यहाँ पर रहेगी, पर बाहर का कोई इंसान जो है उसके लिए यहाँ पर नहीं रहेगा। बाहर से तो देखने में लगता है कि वह क्या स्टैंडर्ड वाली लाइफ जी रहे हैं भाई साहब, भाई वहां पर प्रॉपर प्रॉपर अगर किसी यहाँ पर इसके बारे में ये भी बोला गया इस रिपोर्ट के अंदर में कि अगर किसी लड़की को उस टाइम पर मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल रही है, उसके पीरियड्स आ रहे हैं और पता चला उसको कोई ऐसा रोल करना है जिसमें उछल कूद भाग दौड़ ज्यादा है, तो कई बार उसके उस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए भी सीन को डिसाइड नहीं किया जाता है, अपनी डेट डिसाइड कर लेते हैं और उसी डेट पर फिक्स करना है भाई साहब ये सीन। मतलब सामने वाली को इतना पेन हो रहा है जिसकी कुछ हद नहीं है, उसको जैसे तैसे गोली, उसको गोली खिलाओ या कुछ भी करो, पर इनका सीन पूरा होना चाहिए भाई। ऐसा नहीं कि 2-3 दिन वो सीन पोस्टपोन हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो इन ह्यूमन कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। कई बार तो ऐसा माना जाता है कि स्लेव की तरीके से ट्रीट करते हैं, 19-19 20-20 घंटे काम कराते हैं अपने टारगेट सेट कर कर।
तो ऐसी कंडीशन देखने को मिलती है। ये सारे पॉइंट जो मैंने बताया ना, ये इस हेमा कमेटी के रिपोर्ट में आप लोगों को पॉइंट देखने को मिलेंगे जो आप लोगों के सामने निकल कर आती है। तो इस तरीके की कंडीशन है जिनको आप लोग दूर से सैल्यूट करते हो, मिलने की कोशिश करते हो, ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक आप लोग यहाँ पर इसको पूरा एक अच्छे से समझिए इसको, क्योंकि इसके बारे में आगे भी आर्टिकल आएंगे और रेगुलर इसके ऊपर में आर्टिकल आप लोग छापे जा रहे हैं। एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोग यहाँ से इससे लेकर जा सकते हो इस टॉपिक से, इनको याद रखना, हमारे देश के अंदर में अगर कोई भी, कोई भी किसी पर्टिकुलर, ऐसा नहीं कि फिल्म इंडस्ट्री के लिए ही यहाँ पर ये, अगर कहीं पर भी कोई सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन होता है उसको डील करने के लिए पहले इंडियन पीनल कोड था 1860 का, आज की डेट में भारतीय न्याय संहिता है, ये आप लोग याद रखना यहाँ पर। सेक्शन 354 इसमें बात की जाती है, सेक्शन 354 ए सेक्सुअल हरासमेंट के बारे में बात करता है, और सेक्शन 509 अगर कोई किसी को गाली गलौज करता है, कोई उल्टे सीधे उसको यहाँ पर इशारे करता है, इसके बारे में भी यहाँ पर बात की जाती है। सेक्सुअल फेवर लेने के लिए कुछ हरकतें करता है, तो हमारा नया कानून जिसमें हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा भी यहाँ पर पब्लिकली आकर बोला गया, तो इसको डील करने के लिए यहाँ पर बताया गया, जो आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। Sexual harassment at work place ये ऑलरेडी है, विशाखा दत्त केस के बाद में आप लोगों को पता है यहाँ पर प्रिवेंशन की बात की जाती है, प्रोहिबिट की बात की जाती है, और अगर हो चुका है कोई तो उसको रिड्रेस करने की बात की जाती है। आज से नहीं है, दस साल पहले भाई साहब, आज तो मैं बता रहा हूं आप लोगों को। इंटरनल कमेटी बनाने की बात की जाती है कि वर्क प्लेस पर अगर मान लीजिए कोई हीरो हीरोइन वहां पर एक्टिंग, एक्टिंग कर रहे हैं तो कोई कमेटी होनी चाहिए उनके साथ में अगर कुछ गलत हुआ। ये इसी का नतीजा देखने को मिला कि यहाँ पर एक फिल्म डायरेक्टर को बुक किया गया ट्रांस वुमेन। यहाँ पर ये पता है, ये मैं ये वायरल हो रहा था बेसिकली ये स्टेटमेंट। ट्रांस वुमेन से ये डायरेक्टर साहब ये बोल रहे हैं कि भाई तुम तो ना लड़का हो ना लड़की हो, तुम फिजिकली कैसे चीजों को एंजॉय करते हो। मतलब ये बकायदा ऐसे शब्द इनसे यहाँ पर डिस्कस किए जा रहे हैं इनके डायरेक्टर साहब के द्वारा। समझ रहे हो कितना घटिया नीच लेवल का आदमी है यहाँ पर, यहाँ कि वो ऑलरेडी एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी का इंसान है या औरत है, यहाँ पर महिला है, तो भाई उसके साथ में इस तरीके से बैठकर ये डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, कि तुमको अगर जिंदगी में मजा लेना है तो तुम कैसे मजा लोगे, ठीक है। तो ये हरकत देखो यहाँ पर। तो इसके चलते बोला गया कि इंटरनल कमेटी है इन चीजों के कंप्लेन करने के लिए, पर इंटरनल कमेटी कैसी यार, वहां पर भी कोई ऐसा इंसान बैठा होगा, ये कम से कम इंटरनल कमेटी हो तो कोई मुखिया फीमेल वहां पर होनी चाहिए या कोई बाहर का इंसान वहां पर उसके अंदर में इंक्लूड होना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन देखने को मिलेगी। आईटी एक्ट है हमारे देश के अंदर में 2000 का, ये यहाँ पर इस तरीके की चीजों को इलेक्ट्रॉनिकली अगर कोई प्रेजेंट करता है डिजिटल मीडियम में तो उसके साथ में यहाँ पर ये इसको टैकल करना है। और सबसे खतरनाक चीज आज की डेट में बच्चों के साथ में ये चीजें नेक्स्ट लेवल पर देखने को मिलती है। और बच्चों में जब मैं इस्तेमाल वर्ड बच्चे कर रहा हूं ना, ध्यान रखना यहाँ पर लड़का और लड़की में दोनों के बारे में बात कर रहा हूं। आप लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि ये चीजें बस लड़की के साथ में देखने को मिलती है फिर लड़के के साथ में देखने को मिलती है। लड़के भी इन चीजों का शिकार होते हैं, ये भी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था।
नॉर्मली रिपोर्ट पब्लिश नहीं की जाती है, लड़कियों के केसेस थोड़े ज्यादा रहते हैं, तो हम लोग को लगता है बस लड़कियों के साथ में ही हुआ है, पर बचपन में 90 तो नहीं बोलूँगा मैं, 80% लड़के भी किसी न किसी तरीके से इस तरीके की हरकतों का थोड़ा बहुत तो शिकार रहते हैं और 50 से 60% तो अच्छे खासे शिकार होते हैं इन चीजों का। बचपन में जो लड़के होते हैं उनके बारे में मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं। पर लेकिन वही कंडीशन है कि हरकतें करने वाला कोई आसपास का इंसान आप लोगों को देखने को मिलेगा। इमोरल ट्रैफिकिंग, इसके लिए तो बाकायदा आप लोगों को देखने को मिलता है हमारे संविधान के अंदर में आर्टिकल 23 आप लोगों को याद रखना है। पार्ट थर्ड में जब संविधान के अंदर में आप लोग जाओगे तो अनुच्छेद 12 से लेके 35 तक आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलते हैं। आर्टिकल 23 बाकायदा इस चीज के बारे में बात कर रहा है कि कमर्शियली किसी को भी सेक्सुअली एक्सप्लॉइट आप लोगों को नहीं कर रहे हैं और ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए बिल्कुल नहीं कि इंसानों की खरीद फरोख्त आप लोग नहीं कर सकते। ये बाकायदा इसके अंदर में बोला गया कि किसी इंसान को ना तो खरीद सकते हो ना बेच सकते हो, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, मैं वो भी बता देता हूं आप लोगों को। सुप्रीम कोर्ट का बाकायदा जजमेंट है इसके लिए कि अगर आप लोगों को आज की डेट में किसी भी इंसान को, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, अगर उसको प्रोस्टिट्यूशन के काम में जाना है तो अपनी इच्छा से वो उस काम को कर सकता है, तो उसको प्रोफेशन माना जाएगा आर्टिकल 21 के तहत में। और अगर उसको जबरदस्ती धकेलता है कोई वहां पर उस पर्टिकुलर धंधे के अंदर में, तो भाई उसके लिए बाकायदा कानून कार्रवाई होगी और उसको बाकायदा जेल होगी अगर कोई जबरदस्ती किससे कराता है, क्योंकि आर्टिकल 21 आप लोगों की बॉडी है, जैसे चाहो आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हो। पर लेकिन अगर किसी इंसान को, ध्यान रखना दोनों में फर्क समझना, माइन्यूट सा फर्क है पर समझ में नहीं आएगा तो दिक्कतें पड़ जाओगे एग्जाम के अंदर में। आर्टिकल 21 आप लोग को अधिकार देता है अपनी बॉडी का जैसे चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग, कोई नहीं रोकेगा, आप लोग का अधिकार है। इसमें वुमेन की प्रेगनेंसी भी आती है, उसको प्रेगनेंसी कंसीव करनी है, उसको अपने बच्चे को पेट में रखना है नहीं रखना है, ये उस वुमेन का अधिकार है क्योंकि उसकी बॉडी उसके राइट है आर्टिकल 21 के तहत में। पर लेकिन अगर कोई आप लोगों के साथ में जबरदस्ती करता है तो ये चीज जरूर ध्यान रखना है आप, इसमें आ जाएगा आर्टिकल 23 कि कोई जबरदस्ती आप लोगों के साथ में प्रोस्टिट्यूशन नहीं करा सकता, फोर्स नहीं कर सकता, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, ये इंसान के देह का व्यापार करवाना उसकी इच्छा के खिलाफ हो जाएगा। तो इसीलिए यहां पर आर्टिकल 23 इस चीज को बाकायदा रोकता है और ये संविधान निर्माता बहुत अच्छे समझते थे, इसलिए उन्होंने ये चीज इसके अंदर में डाल दी, क्योंकि पुराने टाइम पर स्लेव देखने को मिलते थे, सेक्स स्लेव देखने को आप लोगों को मिलते थे। आज की डेट में ये सारी चीजें हो रही हैं, पर पहले जितनी फ्रिक्वेंटली हुआ करती थी उसके कंपेयर में अब कम है, क्योंकि रूल और रेगुलेशन का जो डंडा पड़ता है उसकी वजह से चीजें थोड़ी सी कंट्रोल हो जाती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर में बाकायदा इसके लिए केस है और ये जो आर्टिकल मैंने बताए हैं ये बाकायदा आप लोगों से पूछे जा चुके हैं।
तो कोई कंफ्यूजन इसको लेकर अब आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए। मैं आशा करता हूं कि ये अच्छे से आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी हो गई होगी और इसको लेकर आप लोगों से अगर क्वेश्चन भी पूछे कल को कोई लिखने के लिए तो अच्छे से आप लोग क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। एक क्वेश्चन भी आप लोगों को दिया जाएगा जिसके चलते आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखेगा। उस क्वेश्चन में यह है कि सेक्सुअली एक्सप्लोइट अगर वुमेन को किया जाता है किसी पर्टिकुलर एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के अंदर में, तो उसको डील करने के लिए हमारे देश के अंदर में क्या-क्या कानून है और किस तरीके से यहाँ पर वर्क प्लेस पर हम लोग सिक्योर या सेव कर सकते हैं महिलाओं को। तो एक मेंस के अंदर में बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन डायरेक्टली आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरे टॉपिक जो यहाँ पर कई सारे टॉपिक जो मैंने आप लोगों के एक साथ में इकट्ठे करके कवर किए। कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी हो तो बताना, अपना फीडबैक जरूर देना। अगर पसंद आया तो अच्छी बात है, नहीं पसंद आया तो बताइए किस तरीके से और इसके अंदर में इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। बाकी अगर अच्छा लगा है तो दूसरों के साथ में जरूर शेयर करो, करो इन चीजों को, ताकि किसी के साथ में और ऐसी दुर्घटना देखने को नहीं मिले। और अगर किसी के साथ में हो जाए तो उसको दबा कर ना बैठे भाई, सामने निकाल कर लेकर आए। इस घटिया चीज को दबाना नहीं है, आगे से इस चीज को और पब्लिकली लेकर आना है ताकि कोई और इनका शिकार न बने। समझ में आ गया? तो इतना पूरा टॉपिक, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। ओके।